दोस्तों, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times और मैं वंशिका। राष्ट्रीय जनता दल चीफ लालू प्रसाद यादव के एक करीबी सहयोगी सुभाष यादव को ED ने गिरफ्तार कर लिया। सुभाष यादव को अवैध रेत खनन मामले में ED ने गिरफ्तार किया है। या गिरफ्तारी राष्ट्रीय जनता दल नेता से जुड़े आठ ठिकानों पर ED की रेड के बाद हुई थी। ED अधिकारी चौदह घंटे से छानबीन में जुटे हुए थे। अब आपको ये भी बता देते हैं सुभाष यादव पर क्या आरोप लगाए गए हैं। राष्ट्रीय जनता दल के नेता और लालू प्रसाद यादव के करीबी सुभाष यादव पर ED ने एक्शन लिया। आरोप है कि सुभाष यादव बिहार में अवैध बालू खनन का कारोबार चलाते हैं। सुभाष यादव ने 2019 के लोकसभा चुनाव में सुभाष यादव ने झारखंड के चतरा से आरजेडी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा था। हालांकि वो चुनाव हार गए थे। शुक्रवार को बालू को लेकर ED ने नेता के आठ ठिकानों पर जांच की थी। साथ ही बिहार पुलिस के द्वारा पहले दर्ज की गई कुछ एफआईआर से मनी लॉन्ड्रिंग का मामला भी सामने आया है। आपको बता दें, इससे पहले भी आयकर विभाग ने सुभाष यादव के ठिकानों पर छापेमारी की थी। 2018 में पटना, दिल्ली और धनबाद में कार्रवाई हुई थी। ED पर इस केस में मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत जांच कर रही है। आपको बता दें, एफआईआर में बीसीपीएल पर ई चालान के इस्तेमाल के बिना ही अवैध रेत खनन और बिक्री में शामिल होने का आरोप लगाया गया है। अब आपको ये भी बता देते हैं कि पूरे मामले में सुभाष यादव का नाम क्यों आ रहा है। सुभाष यादव इसमें एक प्रमुख खिलाड़ी के रूप में नजर आ रहे हैं। शनिवार को उनके और उनके करीबी सहयोगी से जुड़े पटना के छह ठिकानों में ED की तलाश में कई अहम सबूत सामने आए थे। छापेमारी के दौरान दो दशमलव तीन करोड़ रुपए से अधिक की नकदी भी बरामद हुई थी और साथ ही आपत्तिजनक दस्तावेज भी बरामद किए गए थे। शनिवार देर रात सुभाष यादव को गिरफ्तार कर लिया गया था। उनसे जुड़े ठिकानों पर चौदह घंटे तक रेड की गई थी। सुभाष यादव पर ED की कार्रवाई रेत खनन से जुड़े हुए केस में हो रही है। जेडीयू नेता और बिहार विधान परिषद सदस्य राधा चरण शाह और उनके बेटे भी अवैध खनन के केस में सामने आ रहे हैं। सुभाष यादव राष्ट्रीय जनता दल से जुड़े रहे और लालू प्रसाद यादव के करीबी हैं। साल 2019 में उन्हें लोकसभा चुनाव भी लड़ा था। ED के अलावा आयकर विभाग भी सुभाष यादव के आवास पर छापेमारी कर रहा है। अब देखना ये होगा ED और आयकर विभाग जो लगातार सुभाष यादव के ठिकानों पर छापेमारी कर रही है, उन छापेमारी में और क्या सामने निकल कर आता है और इसका क्या प्रभाव राष्ट्रीय जनता दल की पार्टी पे और लालू प्रसाद यादव पे पड़ेगा। फिलहाल के लिए इस खबर पे बस इतना ही। ऐसी और तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Jan Sandesh Times.